हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ anarse की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। परफेक्ट anarse बनाने के लिए कुछ टिप्स और ट्रिक्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जिससे आपके anarse एकदम परफेक्ट जालीदार बनेंगे और ऑयल में बिल्कुल भी नहीं बिखरेंगे। तो anarse बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कटोरी राइस लिया है और ये ना ओल्ड राइस है। जब भी आपको anarse बनाने हो तो आप ओल्ड राइस ही लेना है, नया राइस नहीं लेना है। तो नया राइस और ओल्ड राइस में क्या फ़र्क होता है, जब आप चावल बनाते हो ना तो एकदम जो राइस खिला खिला बनता है वो ओल्ड राइस होता है, और जो नया राइस होता है ना उससे आप चावल बनाते हो तो एकदम ना चिपचिपे राइस बनते हैं, तो वो नया राइस होता है। तो इसे मैंने तीन बार अच्छे से वॉश करके रख दिया था। और अब दूसरे दिन ना मैंने इसका जो पानी था पहले वाला वो निकाल लिया है। फिर से दो तीन बार ना अच्छे से पानी डाल के वॉश कर लेना है, क्योंकि इसमें जो खट्टापन होता है ना पानी का, तो वो निकलना ज़रूरी है। तो इसलिए मैंने ना दो बार अच्छे से वॉश करके ना फिर से नया पानी डाल के इसे रख दिया है। सेकंड डे फिर से उस पानी को फेंक देना है, क्योंकि इससे ना थोड़ी खट्टी खट्टी पानी की स्मेल आती है, तो पानी चेंज करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर इसे दो बार पानी डाल के ना अच्छे से राइस को वॉश कर लेना है और फिर से दूसरा पानी डाल के उसे रख देना है रात भर के लिए। तो ऐसी ही प्रोसेस ना हमें तीन दिन कंटिन्यू ऐसे ही करना है। तो अब तीसरे दिन फिर से मैंने पानी जो है वो फेंक दिया। इसके बाद फिर से वॉश करूँगी, दो बार पानी डाल के अच्छे से वॉश कर लेना है और फिर से पानी डाल के रख देना है। अब चौथे दिन क्या करना है ना, फिर से सेम वही प्रोसेस करके राइस को छन्नी में निकाल लेना है और फिर आपके पास कोई भी कॉटन का कपड़ा होगा तो उस पर राइस सूखने के लिए रख देना है। अभी इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसको ना धूप में नहीं सुखाना है, फ़ैन के नीचे ही सुखाना है और एकदम ज़्यादा नहीं सुखाना है। जब आप हाथ लगाओगे ना तो ऐसे थोड़े से राइस हाथ में जब चिपक जाते हैं तो समझना कि इसी तरह के हमें anarse के लिए राइस चाहिए, बहुत ज़्यादा सूखे हुए राइस नहीं चाहिए। तो थोड़े से जब आ, हल्के सूखे हुए थे तभी मैंने इसे मिक्सी जार में डाल के अच्छे से पीस लिया है और एकदम ना फाइन पाउडर चाहिए। और जो एकदम बारीक वाली छन्नी होती है ना आटा छन्ने की, उससे हमें अच्छे से छान लेना है। तो ये जब छानते हो ना तो थोड़ा सा हल्का हल्का लगता है, तो आप हाथ का यूज़ करके अच्छे से इसे छान सकते हो। और जब वो लास्ट का बचा हुआ रहेगा तो इसे फेंकना नहीं है, आप खीर में इसे यूज़ कर सकते हैं।
तो अब हम आटा नाप लेते हैं और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। तो जैसे एक कोई भी कटोरी लेना है और उससे आपको नापना है कि आटा कितना है। जैसे अभी देखिए ये एक कटोरी हो गया, फिर से मैंने नाप लिया है, सेम उसी कटोरी से दो कटोरी हो गया है और थोड़ा सा बचा हुआ है। तो वो बचा हुआ है ना, उसे थोड़ा सा मतलब साइड में रखना ज़रूरी है, क्योंकि कभी-कभी क्या है ना anarse कभी गीले हो जाते हैं तो हम उसमें ऐड कर सकते हैं। तो इसे ना किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख दीजिए फ्रिज में। जब भी अगर ऐसी कोई सिचुएशन आती है कि आपके anarse थोड़े से गीले हो गए तो आप उस टाइम पे इसे यूज़ कर सकते हैं। तो anarse हम बनाने वाले हैं गुड़ से। तो गुड़ बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि किस तरह का गुड़ होना चाहिए। गुड़ ऐसा होना चाहिए जो एकदम सॉफ्ट वाला जो होता है ना, वो जो चिक्की वाला गुड़ होता है वो यहाँ पे बिल्कुल यूज़ नहीं करना। जो एकदम सॉफ्ट होता है, एकदम हाथ से टूट जाता है। देखिए ये स्पून से ना एकदम ईजीली टूट रहा है। तो इस तरह का जो गुड़ होता है ना, तो वो हमें चाहिए। तो गुड़ को अब हम ग्रेट कर देंगे। तो जैसे कि राइस फ्लावर दो कटोरी था तो हमें गुड़ ना एक कटोरी लेना है, मतलब राइस फ्लावर के आधा हमें गुड़ लेना है। अगर चार कटोरी राइस फ्लावर होता तो हम दो कटोरी गुड़ लेते। थोड़ा सा ना गुड़ अगर कम रहा तो चलेगा, बट ज़्यादा नहीं लेना है। अगर ज़्यादा आप लोगे ना तो वो एकदम थोड़ा ना पीच पीचा होगा और anarse परफेक्ट नहीं बनेंगे। तो थोड़ा अगर कम भी रहा तो चलेगा। जैसे देखिए ये एक कटोरी से थोड़ा कम है तो इतना इनफ है, बट मैं ज़्यादा नहीं लूँगी। तो अब उसी आटे में राइस फ्लावर में हम इसे ना अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी परफेक्ट anarse बनते हैं। तो इसे पहले थोड़ा सा ना मैं हाथ से मिक्स कर लूँगी और इसके बाद हम मिक्सी जार में डाल के थोड़ा सा ना पीस लेंगे। उससे ना एकदम दोनों मतलब राइस फ्लावर और गुड़ अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो जिसमें मैंने राइस फ्लावर बारीक किया था, सेम उसी कंटेनर में मैं इसे बारीक कर रही हूँ और ये देखिए एकदम अच्छे से ये मिक्स हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके ना छोटे-छोटे गोले बना लेंगे और इसे एयर टाइट कंटेनर में तीन दिन के लिए भर के रख देना है। तो पहले इसे थोड़ा सा ना ऐसे सॉफ्ट कर लेंगे इस तरह से और अब इसे भर लेंगे कोई भी डब्बे में। तो आपके पास जो भी स्टील का वगैरह डब्बा होगा ना, तो उसमें इसे रख देना है। अब तीन दिन में ना इसे ना अच्छे से मतलब पानी छूटेगा और ये मिश्रण ना एकदम सॉफ्ट बन जाएगा। तो इस डब्बे को फ्रिज में बिल्कुल नहीं रखना है, बाहर ही रखना है। ये एक महीना इसे बिल्कुल कुछ नहीं होगा, जितने ज़्यादा दिन रहता है उतना अच्छे से ना ये सॉफ्ट हो जाता है। तो तीन दिन के बाद ये देखिए, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि, कि मिश्रण कैसे हुआ है। तो ये देखिए, ये ना काफ़ी अच्छे से पानी इसमें छूट चुका है और मैं इसे आपको ना बाहर निकाल के दिखा देती हूँ।
तो इसमें से मैं छोटा सा गोला लूँगी और इसे पहले ना मैं हाथ से सॉफ्ट कर लूँगी। हमने यहाँ पे कैसे ना थोड़े से गीले राइस लिए थे, इस वजह से ये परफेक्ट हमारा जो मिक्सचर है वो काफ़ी अच्छे से बना हुआ है। नहीं तो कई बार क्या होता है, ये इतना कड़क हो जाता है, इतना कड़क रहता है कि इसमें दूध डाल के फिर उसे सॉफ्ट करना पड़ता है। बट यहाँ पे देखिए कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये एकदम आसानी से इसका ना गोला बन रहा है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए, और हाथ में बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है। मतलब ये आपका जो मिक्सचर है एकदम परफेक्ट बना हुआ है। तो ये परफेक्ट किससे बना हुआ है, आपने जो गुड़ लिया है उसका मेजरमेंट परफेक्ट था इस वजह से, और राइस जो लिया था वो थोड़ा हल्का गीला था इस वजह से। अब क्या करना है ना, मैंने नीचे थोड़ा सा खसखस लगा लिया है, मतलब डाल दिया था, और इसके ऊपर इस तरह से मैं anarse फैला रही हूँ। अगर आप आपको उंगली से जमता होगा तो आप उंगली से कर सकते हैं, नहीं तो आ, कोई भी कैरी बैग होगी तो उस पर भी आप इस तरह के बना सकते हैं। जैसे भी आपको इजी लगता हो आप उस तरह से बना सकते हैं। ये देखिए अनारसा इस तरह से मैंने बना लिया है। अगर आपको anarse बहुत ज़्यादा क्रिस्पी चाहिए तो इसको ना थोड़ा सा पतला कर लेना है, और अगर थोड़े सॉफ्ट चाहिए तो थोड़ा ना मोटा मोटा ही मतलब जाड़ रखना है। तो पहले ना ऑयल को चेक कर लेना है कि ऑयल कितना गर्म हुआ है, क्योंकि इसके लिए ना बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल नहीं चाहिए। जैसे हल्का गर्म हो जाएगा, जैसे मैंने पहले थोड़ा सा एक टुकड़ा डाल के देखा और वो जैसे ऊपर आया, इसका मतलब कि ऑयल गर्म हो गया था। तो उस टाइम पे ही हमें अनारसा डाल देना है और जहाँ पे खसखस लगा हुआ जो पार्ट होता है उसे ऊपर रखना है। और anarse ना सिर्फ एक ही साइड से फ्राई किए जाते हैं, दूसरे साइड से उसे नहीं पलटाया जाता है। और anarse के ऊपर ना इस तरह से ऑयल डालना है, मतलब ना अच्छी जाली गिरती है। और देखिए इसे कितनी अच्छे से जाली आ चुकी है। और जितना टाइम तक आप मतलब ऑयल में रखोगे ना उतना और ज़्यादा ये क्रिस्पी बनता है। और अगर आप जल्दी निकालते हो तो थोड़ा ना मतलब सॉफ्ट बना रहता है। तो ये देखिए इस तरह से ना छन्नी में हमें निकाल लेना है, मतलब नीचे ऑयल गिर जाएगा, ज़्यादा ऑयली भी नहीं होगा। अब आपको मैं पॉलीथीन पे किस तरह से बनाना है वो दिखाती हूँ। तो थोड़ा सा मैंने ना घी लगा लिया था पॉलीथीन के ऊपर और इस तरह से ना इसे फैला लेना है और एकदम आसानी से फैल जाते हैं। इसके ऊपर अब खसखस डाल देनी है। अगर परफेक्ट मिक्सचर बना हुआ रहा तो वो बिल्कुल भी हाथ में चिपकता नहीं है। और ये देखिए ये भी तैयार है, इसे अब हम फ्राई करते हैं। तो सभी के सभी ना काफ़ी अच्छे से anarse बनके तैयार है। इसे आपको ना खा के भी दिखाऊंगी मैं।
तोड़ के भी दिखाऊंगी कि किस तरह से बने हैं। और ये ना फर्स्ट टाइम मैं बना रही हूँ, मतलब इस तरह के anarse मैंने नहीं बनाए थे। मेरी मम्मी बनाती थी तो जब भी देखती थी तो मम्मी के हाथ से ना थोड़ा गलत ही हो जाता था। कभी जब भी मम्मी डालती थी ना ऑयल में तो उसके हाथ से फैल ही जाता था। तो डर मुझे भी लग रहा था कि मतलब कैसे बनेंगे। फिर भी मैंने सोचा कि नहीं चलो मुझे ट्राई करना ही पड़ेगा, जब तक मैं करूँगी नहीं समझ में नहीं आएगा करके मैंने इस रेसिपी को ट्राई किया और देखिए परफेक्ट एकदम मस्त बनी। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था कि मेरे हाथ से anarse बहुत अच्छे से बने पहले बार में ही। अगर आपके anarse थोड़े से गीले हो गए तो उसमें आपको फिर से राइस आटा जो हमने रखा हुआ है वो डाल के ना तीन दिन के लिए वैसे ही रख देना है। और आपको इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ।